नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि abwal plus tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, abwal plus tablet को कैसे लेना चाहिए और abwal plus tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि abwal plus tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। एबवाल प्लस एक ब्रांड नेम है। abwal plus tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। abwal plus tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन अल्बेंडाजोल 400 mg और आइवरमेक्टिन 6 mg होता है। abwal plus tablet का उपयोग पेट में कीड़ों को मारने के लिए किया जाता है। abwal plus tablet पेट में कीड़ों को मारकर और स्टूल के जरिए पेट के कीड़ों को शरीर से बाहर निकालने में मदद करती है। पेट में कीड़ों की समस्या सबसे अधिक बच्चों में होती है। बच्चों के पेट में कीड़े होना एक सामान्य बात है, लेकिन पेट में कीड़े बड़ों को भी या किसी भी उम्र के व्यक्ति को हो सकते हैं। पेट के कीड़े जीवित रहने के लिए भोजन से ग्लूकोज, विटामिन्स, मिनरल्स और एनर्जी सोख लेते हैं और पेट में कीड़े होने पर व्यक्ति को खाया पिया अच्छी तरह से नहीं लगता है, जिसकी वजह से शरीर में कमजोरी होना, वजन का कम होना, पेट में दर्द होना और भूख कम लगना आदि लक्षण पेट में कीड़े होने पर हो सकते हैं। इसके अलावा शरीर में थकान रहना, लगातार कब्ज की समस्या रहना, खाना खाने के तुरंत बाद मल के लिए जाना, पेट में गैस बनना और दस्त होना आदि लक्षण भी पेट में कीड़े होने पर हो सकते हैं। बच्चों के पेट में कीड़े होने पर बच्चों की ग्रोथ धीमी या कम हो सकती है। पेट में कीड़ों की जांच करने के लिए डॉक्टर स्टूल टेस्ट करवा सकता है। स्टूल टेस्ट की मदद से यह आसानी से पता लगाया जा सकता है कि आपको पेट में कीड़ों की समस्या है या नहीं। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में abwal plus tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में abwal plus tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे पेट में दर्द होना, सिरदर्द होना, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, भूख कम होना और त्वचा पर खुजली होना आदि side effects abwal plus tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि abwal plus tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। abwal plus tablet को एक गिलास पानी के साथ सुबह खाली पेट लेना रिकमेंडेड होता है। abwal plus tablet को लेने से पहले आपको abwal plus tablet को मुंह में अच्छी तरह चबा लेना चाहिए। आमतौर पर 12 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर पेट के कीड़ों को साफ करने के लिए abwal plus tablet की एक टैबलेट को केवल एक ही बार लेने की सलाह देते हैं।
जिन व्यक्तियों को बार बार पेट में कीड़े बनने की समस्या होती है, उन व्यक्तियों को डॉक्टर हर छह महीने बाद abwal plus tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं। abwal plus tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि abwal plus tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। लिवर की कोई गंभीर बीमारी होने पर और शरीर में खून की कमी बहुत ज्यादा होने पर abwal plus tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है, इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना abwal plus tablet को नहीं लेना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए abwal plus tablet का सेवन करना सुरक्षित व रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को abwal plus tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका abwal plus tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।